find the local maxima and local minima of the function fx is equal to sin x minus cos x where x is less than 2pi and greater than 0 also find the local maximum and local minimum values यह question जो application of derivatives class 12 mathematics से लिया गया है जो कि NCRT book से भी है और दिली के first, second and third set 2015 में आया हुआ important question है अगर आप मेरे चैनल दमैस गुरुदे पर नए है तो red बटन दबा के subscribe कर ले और bell icon जो दबा दें ताकि notification आपको मिलते रहे तो इसमें जो है हमारे को क्योंकि local maxima और local minima जो है निकालना है और उनकी values भी निकालनी है तो f x जो हमारे को function दे रखा है sin x minus cos x उसको जो है यहाँ पर लिखा जाएगा और फिर उसका जो है हम differentiation करेंगे तो जो है अब यह जो है sin x minus cos x है और वो जो है वो 0 से लेके 2 pi के बीच में है तो यानि के वो जो है मतलब 4 quadrant में कहीं भी हो सकता है तो f x जो है sin x का differentiation होगा cos x और cos x का होगा minus sin x तो minus minus के sin x होगा तो इस तरह से यह जो हो गया cos x plus sin x हो जाता है अब जो है maxima और minima निकालने के लिए हमारे को जो है इसको हमारे को जो है 0 के equal रखना पड़ेगा फर्स derivative को तो यहाँ पर cos x प्लस sin x जो है उसको 0 के equal रख देंगे और फिर जो है इसको इसकी value जो है हम x की निकाल लेंगे यहाँ पर तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है 0 रखने पर cos x प्लस sin x जो है वो 0 के equal हो जाता है अब sin x और cos x को different side में कर देंगे तो sin x जो है minus के cos x के equal होगा जिससे की sin x upon में cos x जो है minus के 1 के equal होता है तो minus 1 के equal हुआ sin x upon में cos x क्या होता है वो होता है 10 x तो 10 x जो है वो minus 1 के equal है तो minus 1 का मतलब है कि कि जो है यह 10 x जो है यह यह जो है या तो second quadrant में या fourth quadrant में क्योंकि first में और third में तो इसकी value positive होती है तो इसका मतलब third में तो यह ओनी सकता बस्त में भी नहीं हो सकता तो इसका मतलब second और fourth में है तो second जो है quadrant वो pi by 2 से pi तक होता है तो इसका जो है इसका मतलब वो pi से तो कम है लेकि जो है pi by 2 से चोटा है इसी तरह से fourth में होने का मतलब है वो 3 pi by 2 से 2 pi के बीच में है तो क्योंकि 1 जो है 10 की value 1 होती है वो pi by 4 पे होती है तो यह जो है आपका minus के जो है 1 निकालने का मतलब है कि second quadrant में करने के लिए pi minus में pi by 4 करना पड़ेगा क्योंकि 1 जो है वो pi by 4 पे होता है तो pi minus pi by 4 जो है 3 pi by 4 हो जाएगा और अगर इसको जो है अगर हम fourth quadrant में देखते हैं तो यहां पर जो है इसको 2 pi में से pi by 4 माइनस करना पड़ेगा तो 2 pi minus pi by 4 करेंगे तो यह 8 minus 1 7 pi by 4 हो जाएगा तो 7 pi by 4 जो है 10 आया 10 होगा 7 pi by 4 तो x जो है इसकी value या तो 3 pi by 4 हुई या फिर 7 pi by 4 होती है तो यह जो है इसकी 2 value x की 3 pi by 4 और 7 pi by 4 जो की क्रमश है जो है आपके second quadrant और fourth quadrant के बीच में है तो यहां देखिए कि अब इसका double derivative करके देखते हैं कि तो यहां cos x का जो differentiation है वो minus के sin x होगा और sin x का differentiation जो है plus के cos x होता है तो minus के sin x plus के cos x जो है इसका double derivative हुआ तो यह जो है आपका जो है यहां पर इसकी value जो है 3 pi by 4 पे चेक करते हैं कि यह क्या है तो 3 pi by 4 जो है x की जगे रखेंगे तो यहां पर देखिए minus के sin 3 pi by 4 और cos 3 pi by 4 होगा क्योंकि यह second quadrant में second quadrant में जो है sin की value तो positive होती है लेकिन cos की value जो है वो negative होती है तो यह जो है pi minus में pi by 4 है तो इसका मतलब यह हुआ कि 3 pi by 4 की जगा pi minus pi by 4 और इधर भी cos में cos जो है pi minus pi by 4 लिखेंगे तो जो है जैसा कि मैंने बता है कि second quadrant में sin positive है और cos जो होता है वो negative होता है तो इसका मतलब minus के sin pi by 4 हुआ और minus के ही जो है cos pi by 4 होंगे तो अब pi by 4 पे sin और cos दोनों की value 1 upon में square root of 2 होती है तो minus के 1 square root of 2 upon में और दोनों में आएंगे तो LC हम लेंगे root 2 तो minus 1 minus 1 उपर आगे minus 2 upon में root root 2 जो है आगे minus के root 2 तो जो की negative है तो negative जब कोई value आती है second derivative की तो इसका मतलब वहां पर वो maximum value रखता है तो इसका मतलब यह हुआ कि जो है 3 pi by 4 जो है negative value बताता है कि वहां पर जो है fx की local maxima है और local maxima की value निकालने के लिए अब हमें 3 pi by 4 को fx में रखना पड़ेगा तो fx जो की sin x minus cos x है उस पर जो है हमारे को इसकी local maximum value जो है वो निकालने है तो हम जो है fx जो की sin x minus cos x है उसमें x की जगा पर 3 pi by 4 रखेंगे और 3 pi by 4 रखेंगे तो f जो है x जो है वो हो जाएगा f3 pi by 4 और sin x जो है वो हो जाएगा sin 3 pi by 4 और minus cos x जो है वो हो जाएगा minus के cos 3 pi by 4 तो इस तरह से इसको लिख दिया जाएगा तो अब क्योंकि sin की value जो है वो second quadrant में positive होती है क्योंकि 3 pi by 4 जो है वो second quadrant में है तो sin 3 pi by 4 जो है वो positive होगा और cos 3 pi by 4 जो है वो negative होगा तो इसका वज़े से जो है आपका cos sin 3 pi by 4 को हम लिख सकते हैं पाइ माइनस में pi by 4 और cos 3 pi by 4 भी हो जाएगा cos pi by 4 माइनस में तो क्योंकि sin 3 pi by 4 sin pi by 4 के equal होगा pi minus theta sin pi minus theta sin theta के equal होता है लेकिन cos pi minus theta जो है वो plus के cos theta नहीं होगा बिलकि minus के cos theta होगा तो minus minus cos theta जो है प्लस के cos theta यहां पे theta जो है वो pi by 4 है तो one upon में root 2 जो है sin और cos की pi by 4 पे होती है तो one upon में root 2 प्लस one upon में root 2 जो है two upon में root 2 हो गया है जो की root 2 के equal होता है इस तरह से local maximum value जो है वो root 2 होगी अब 7 pi by 4 पे जो है हम second derivative को check करते हैं तो यहां पर जो है क्योंकि fourth quadrant में आ रहा है 7 pi by 4 तो sine की value जो है वो इसमें negative होगी और cos की value जो है इसमें positive होगी तो second derivative जो minus sin x plus cos x था वो हो गया minus के 7 pi by 4 प्लस में cos सेवन के pi by 4 तो seven pi by 4 जो होता है वो होता है työ 2 pi minus pi by 4 तो sine 2 pi minus theta जो होता है वो minus के sine theta होता है और cos two pi minus theta जो है वो plus के cos theta होता है इस तरह से एसमें help же minus के sin pi by 4 ओर जो है ये plus के cos pi by 4 तो sin pi by 4 की value जैसा कि आप जानते हैं कि one upon में root 2 होती है और cos pi by 4 की value भी one upon में root 2 होती है तो root 2 जो है वो LC हम लेंगे तो उपर one plus one आएगा और one plus one जो है वो 2 हो जाएगा तो 2 upon में root 2 जो है वो हमारे इसकी value आएगी जो की root 2 के equal होगी तो इस तरह से आप देख रहे हैं क्योंकि यह positive है तो positive होने की वज़ा से जो है यहाँ पर इसकी value जो है minimum होगी यानि के local minimum जो है वो 7 pi by 4 पे है तो जो है fx की local minimum जो है वो है 7 pi by 4 और इसकी local minimum value निकालने के लिए हम fx में 7 pi by 4 रखेंगे तो fx जो है वो हो जाएगा f 7 pi by 4 और sin x जो है वो हो जाएगा sin 7 pi by 4 और minus के cos x हो जाएगे minus के cos 7 pi by 4 अब देखिए यहाँ पर क्या है कि 7 pi by 4 को जैसे कि हम लिख सकते हैं 2 pi minus में pi by 4 तो जो की sin 2 pi minus theta जो है minus के sin theta होता है और cos 2 pi minus theta जो है प्लस के cos theta होता है तो यहाँ पर sin 7 pi by 4 जो है वो आपका हो जाएगा sin 2 pi minus में pi by 4 और cos 7 pi by 4 जो हो जाएगा वो होगा cos 2 pi minus में pi by 4 यहाँ पर theta जो है वो pi by 4 है तो sign जो है वो negative होगा और cos negative sign pi by 4 और cos जो है वो pi plus का होगा लेकिन minus के sign के वज़ा से ये भी minus के 1 upon में root 2 हो जाएगा तो LC हम लेंगे तो minus के 2 upon में root 2 हो जाएगे जो की minus के root 2 के equalize यही इसकी minimum local value है